Hello everyone, welcome again to my channel. So आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ, ये एक स्वीट रेसिपी है और ये है लड्डू। ये लड्डू हैं मखाना के लड्डू, यानी कि हमने मखाने के लड्डू बनाए हैं। ये बहुत ही हेल्दी लड्डू हैं, आप इसे व्रत में खा सकते हैं। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट है वो फास्ट के टाइम पे यूज़ हम कर सकते हैं, वही सोच समझ के मैंने इसमें डाला है। तो अब देखते हैं बिना देरी किए इसे बनाना कैसे है, और अगर आपका व्रत नहीं है आप तभी भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये ब्राउन इसलिए है, मैंने गुड़ पाउडर लिया है, आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने एक कढ़ाई में ना एक tumbler मैंने यहाँ पे मखाने लिए हैं। मैं थोड़ी सी ही क्वांटिटी में बना रही हूँ, इस वजह से मैंने इतने ही लिए हैं। आपको जितना बनाना है आप उसके हिसाब से ले सकते हैं। अब इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है, और ड्राई रोस्ट मतलब ऐसे करना है जब तक कि इसमें क्रंच ना आ जाए, एक क्रंच आना चाहिए तब तक हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है। तो देखिए अब हम एक बार चेक कर लेते हैं कि ये हो चुका है या नहीं। देखिए ये हो गया है, बस अब इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने इसे गरम-गरम ही पीस लिया था, तो मैंने इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया। अब इसका फ़ाइन पाउडर बना देंगे। फ़ाइन क्या, जितना भी बने अच्छे से पिस जाए उतना ही रखेंगे। तो देखिए बन चुका है लगभग लगभग, ज़्यादा फाइन नहीं है, दरदरा है हल्का हल्का, पर ठीक है, इतना चलेगा, लड्डू में इतना चलेगा। तो अब सेम कढ़ाई में मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, एक tumbler मैंने Mixed Nuts ले लिए हैं, यानी कि काजू, बादाम, किशमिश ऐसे में डाल के एक साथ इसे भी ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। यहाँ पे ना मैंने सब चीज़ों की क्वांटिटी एक जैसी रखी है, यानी कि मैंने एक ही tumbler Foxnut लिया है, यानी कि मखाने, एक ही tumbler मैंने ये Mixed Nuts लिए हैं। और अब जो मैं बाद में यूज़ करूँगी वो भी मैं एक ही tumbler यूज़ करूँगी, यानी कि मैं कोकोनट यूज़ करूँगी नेक्स्ट जो यूज़ करूँगी। इसे भी हमें जो ड्राई रोस्ट यूज़ करना है ना, यहाँ पे ड्राई रोस्ट जो करना है ना वो ज़्यादा ऐसे काला नहीं करना है, अच्छा से करना है, बस हल्का सा क्रंच आना चाहिए। अब इसे भी मिक्स कर देंगे। थर्ड, जैसे कि मैंने आपको बताया मैंने कोकोनट यूज़ किया है, तो यहाँ पे ना मैंने मेरे आप Desiccated coconut यूज़ कर सकते हैं। ये मेरा फ्रेश कोकोनट, मैंने उसका मिल्क निकाल दिया था, तो ये जो बच गया था ना बुरादा, उसे ऐसे हवा में रख दिया था, तो ये सूख गया है। अब मैं उसे ही यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे, मैं उसे वेस्ट नहीं करती हूँ क्योंकि अब उसे हम अच्छे से ऐसे फ्राई कर लेंगे। तो ये पूरा और जितना भी इसमें मॉइस्चर होगा ना, ये उसको भी बिल्कुल अच्छे से सुखा देगा। बस हमें इतना ही करना है, और कलर इसका ज़्यादा चेंज नहीं होगा, थोड़ा बहुत ही होगा। तो देखिए यहाँ पे इसको ऐसे हमें इसको भी ड्राई रोस्ट ही करना है, आपको ध्यान रखना है। इसमें हमने नो ऑयल नो घी कुछ भी नहीं यूज़ किया है, सब कुछ हमने ड्राई रोस्ट ही किया है। तो देखिए इसमें ज़्यादा देर बिल्कुल भी नहीं लगेगी, थोड़ी सी ही देर में ये फटाफट से हो जाएगा, चार पाँच मिनट का ही काम है। तो ये भी हो गया है। अब इसे भी सेम उसी थाली में हम निकाल लेंगे। अब इन सबको अच्छे से एक बार मिक्स कर देते हैं स्पैचुला की हेल्प से, क्योंकि अभी ये गरम-गरम है। स्पैचुला या आप स्पून ले सकते हैं, उसकी हेल्प से इसे मिक्स कर देते हैं।
अब हम चलते हैं सेम उसी कढ़ाई पे, हमें एक ही कढ़ाई में सारा काम हमारा हो जाएगा। एक कढ़ाई में मैंने डेढ़ tumbler लिया है गुड़ पाउडर, ये बिल्कुल साफ़ है। आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप गुड़ नहीं डाल डालना चाहते हैं तो। और आधी कटोरी मैंने यहाँ पे लिया था पानी का। अब इसे अच्छे से हम उबाल आने के लिए रख देंगे। उबाल आ चुका है। अब हमें क्या करना है, सिर्फ एक स्ट्रिंग कंसिस्टेंसी यानी कि एक तार की कंसिस्टेंसी जितना ही इसे पकाना है। तो देख लेते हैं, देखिए एक तार आ चुका है। अब बस हम क्या करेंगे, गैस स्टोव को कर देंगे बंद और इसमें हम जितना भी हमारा वो पाउडर हमने रेडी किया है उसे डाल देंगे और बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स कर लेने के बाद आप जब इसे कढ़ाई को उतार देंगे फ्लेम अब हम गैस स्टोव पे से, तो आपको तभी भी इसे थोड़ा चलाते रहना है क्योंकि ये गर्म है, जल ना जाए। अब तुरंत तो इसके लड्डू अगर आप बना पाएंगे तो सही है, नहीं बना पाएंगे तो थोड़ा दो तीन मिनट रुक के ट्राई कर लीजिएगा क्योंकि ये बहुत गर्म है, अभी हाथ जलेगा। दूसरा, इसे पूरी तरह ठंडा होने नहीं देना है वरना ये टाइट हो जाएगा। तो आपको हल्का सा ल्यूक वार्म ही रखना है, तब इसके लड्डू बनाने आपको स्टार्ट करने हैं। तो ये मैंने दो तीन मिनट के लिए ही रखा था सिर्फ, अभी भी गर्म है लेकिन अब मैं स्टार्ट कर रही हूँ लड्डू बनाना, मैनेजेबल है इस वजह से। तो इसकी आप कैसे भी शेप बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे बर्फ़ी की तरह भी जमा सकते हैं और कट कर सकते हैं पीसीस को। मैं लड्डू ही बना रही हूँ आज इसके। तो देखिए ऐसे गोल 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 करके इसके लड्डू बना लीजिए, ये बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत टेस्टी बन के आए हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और तो और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी हैं, आप व्रत में भी खा सकते हैं, आपका व्रत नहीं है तभी भी आप खा सकते हैं क्योंकि ये बहुत हेल्दी लड्डू हैं। तो आप इस लड्डू को ज़रूर ट्राई कीजिए। आप चाहें ना नट्स में और भी डाल सकते थे, आप सीड्स वगैरह भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पम्पकिन सीड, सनफ्लावर सीड, वो भी हम व्रत में खा सकते हैं। तो आप इसमें नट सीड्स कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैंने आज सिर्फ इसे सीड्स तक ही रखा था। तो बस अब ये बनकर रेडी हैं सारे के सारे। अब आपको इसको डब्बे में करके रख देंगे, हम इसे अपना रोज़ एक लड्डू खा के एंजॉय करेंगे। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो, आप इसे लाइक कर दीजिए और आप चाहें तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो। तो मैं आपसे नेक्स्ट टाइम मिलती हूँ एक नई रेसिपी में। तब तक के लिए आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, एंजॉय कीजिए। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए ट्राई करके कि आपको ये रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, आपको कुछ कमी वगैरह लगती है वो भी आप मुझे ज़रूर बताइए। Thank you so much, bye bye.